Hi, I am Shubhi और आप देख रहे हैं Glam Up. Rubina Dilaik एक ऐसी एक्ट्रेस है जिन्हें अपनी एक्टिंग करियर की शुरुआत से ही हमेशा ही पसंद किया जाता रहा है और फैंस का भर भर कर प्यार भी मिलता रहा है। लेकिन Rubina को अपने नाम की वजह से काफ़ी हेट्रेड भी झेलनी पड़ी। उसका रीज़न क्या रहा और Rubina की लाइफ से जुड़ी कुछ अनजानी बातें मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी, तो इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Rubina Dilaik का बचपन शिमला हिमाचल प्रदेश में एप्पल्स के बगीचों के बीच गुजरा। आज भी जब कभी उन्हें अपने करियर लाइफ से ब्रेक मिलता है, Rubina शिमला के उसी छोटे से शहर में जाकर अपना सुकून ढूंढती है। Rubina को अपनी दादी के साथ सेब के बगीचों में टाइम स्पेंड करना आज भी उतना ही पसंद है। उनकी फैमिली में उनकी दादी और पेरेंट्स के अलावा उनकी दो सिस्टर्स भी हैं। Rubina के फादर हिंदी बुक्स के राइटर रहे हैं। इसी वजह से Rubina को भी पढ़ने और लिखने का शौक बचपन से ही विरासत में मिला। उन्होंने शिमला पब्लिक स्कूल से अपनी स्कूलिंग कंप्लीट की और शिमला के ही सेंट बीडी कॉलेज से अपनी कॉलेज डिग्री ली। Rubina की वोकल स्किल्स और कॉन्फिडेंस उनकी बातों में साफ नजर आता है और उसका रीज़न उनके फादर रहे हैं। Rubina बचपन में काफ़ी डिबेट कॉम्पिटिशन्स में पार्टिसिपेट किया करती थी और स्कूल डेज के दौरान वो डिबेट में नेशनल लेवल चैंपियन भी रह चुकी है। Rubina की ब्यूटी से सभी इंस्पायर्ड है, लेकिन Rubina अपने लुक से परे हटकर अपनी लाइफ जीती आई है। उन्हें इंटरनली काइंड बने रहने और अपने इंटेलिजेंस पर वर्क करना असली खुशी देता है। उनकी इंटेलिजेंस का अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि अपनी खूबसूरती से वो कभी ऑब्सेस्ड नहीं रही और अपने यंगर डेज से ही वो बस आईएएस बनने के सपने देखा करती थी, जिसके लिए उन्होंने कुछ साल कोचिंग भी ली। Rubina एकेडमिक्स के अलावा एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में हमेशा से एक्टिव थी और अपने कॉलेज डेज में कुछ ब्यूटी पेजेंट्स की कंटेंडर भी रही और उस दौरान उन्होंने दो लोकल ब्यूटी पेजेंट्स भी जीते। अपनी उसी विनिंग को उन्होंने आगे भी ट्राई करना ही ठीक समझा और 2006 में मिस शिमला कॉन्टेस्ट में भी पार्टिसिपेट किया और वो उस कॉन्टेस्ट में भी विनर रही। फिर 2008 में उन्होंने चंडीगढ़ में हुए मिस नॉर्थ इंडिया पेजेंट को भी अपने नाम कर लिया। Rubina का जन्म 26 अगस्त 1987 को हुआ था और उनका नाम भी उन्हीं की तरह बहुत खूबसूरत है, लेकिन अपने नाम की वजह से ही Rubina को काफ़ी बार हेट्रेड भी झेलनी पड़ी। एक्चुअली Rubina के नाम की वजह से उन्हें काफ़ी लोग मुस्लिम समझते रहे और चाहे देश में कुछ हुआ हो या फिर पॉलिटिक्स में, हमेशा ही उन्हें उनके नाम की वजह से अपना ओपिनियन रखने को कहा जाता था। ऐसे ही एक इंसिडेंट के दौरान काफ़ी लोग उन्हें ईद मुबारक विश करने लगे। Rubina ने उस दिन इस बात को थोड़ा सीरियसली लेकर इसे क्लियर करना ही ठीक समझा और पोस्ट शेयर करते हुए लिखा कि वो प्योरली हिंदू है और इस्लाम रिलीजन फॉलो नहीं करती। आगे भी उन्होंने अपनी बात क्लियर करते हुए लिखा कि वो नेशनलिज्म में विश्वास रखती है, हम सभी इंडियंस हैं और उसके आगे कुछ भी नहीं है और वो कास्टिज्म के नाम पर ह्यूमैनिटी के टुकड़े हो जाने को गलत मानती है। Rubina की इंग्लिश स्पीकिंग स्किल्स सभी को काफ़ी पसंद आती रही है। इसका रीज़न ये है कि वो बचपन से ही अपनी इंग्लिश पर ध्यान देती रही है। अपनी हर छोटी से छोटी ग्रामेटिकल मिस्टेक्स को आज भी वो सीरियसली लेती है और खुद को ये कहकर स्कोल्ड करती है कि काश क्लास में थोड़ा ठीक से अपनी टीचर की बात सुन ली होती। वैसे वो बचपन से ही पोएम्स लिखती रही है और अपने फादर की Hindi written books and poems को वो इंग्लिश में ट्रांसलेट भी करती हैं। Rubina ने अपने करियर की शुरुआत छोटी बहन शो से की थी। उनकी यंगर सिस्टर रोहिणी और उनकी एक फ्रेंड छोटी बहू के ऑडिशंस देना चाहती थी और वो ऑडिशन उनकी पास की लोकेलिटी में ही चल रहे थे। जब उन्होंने Rubina को उन्हें कंपनी देने के लिए पूछा तो वो भी टाइम पास करके आ जाऊंगी सोचकर ऑडिशंस देने चली गई। ऑडिशन रूम में सभी लोग अपनी डायलॉग्स याद करते हुए काफ़ी टेंस लग रहे थे। तभी Rubina ने अपनी सिस्टर के हाथ से डायलॉग पेपर्स ले लिए जस्ट टू नो कि ऐसा भी क्या डिफिकल्ट काम है डायलॉग्स याद करना, और सिर्फ खुद की काबिलियत को टेस्ट करने के लिए उन्होंने भी ऑडिशन दे दिया। उस ऑडिशन के कुछ ही घंटों बाद उन्हें बता दिया गया कि वो लीड रोल के लिए सेलेक्ट हो चुकी है। Rubina अपने उस सिलेक्शन से काफ़ी हैरान थी क्योंकि उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि इतने छोटे टाउन की ऑर्डिनरी लुक्स वाली लड़की आखिर सेलेक्ट कैसी हो गई। तब उनकी सिस्टर ने Rubina को थोड़ा एनवियस होकर ये कहा था कि मैं खुद को भले ही मार दूंगी लेकिन कभी तुम्हें ऑडिशन पर साथ चलने को नहीं कहूँगी। Rubina लीड रोल में सेलेक्ट हो जाने के बाद भी काफ़ी घबराई हुई रही और ऑडिशन के सेकंड राउंड में जाने के लिए भी उन्होंने मना कर दिया था। एक्टिंग का ख्याल भी तब उनके दिमाग में नहीं था और वो बस अपनी स्टडीज़ कंप्लीट करना चाहती थी। Rubina उस वक्त जॉइंट फैमिली में रहा करती थी और अपने हर एक्शन का उन्हें हर एक को जवाब देना पड़ता था। साथ ही उनके माँ पापा दोनों ही वेल एजुकेटेड रहे हैं, इसलिए वो भी Rubina का स्ट्रॉन्ग एकेडमिक करियर देखना चाहते थे। लेकिन Rubina की माँ ही थी जिन्होंने Rubina को ऑडिशन के सेकंड राउंड में जाने के लिए कन्विंस भी कर लिया और साथ ही उनके फादर को भी कन्विंस करके Rubina को मुंबई भेज दिया। Rubina के मुंबई आ जाने से लेकर शो ऑन एयर होने तक का सफ़र उनके लिए इजी नहीं रहा। एक्चुअली उस शो के लिए दूसरे फेसेस भी सेलेक्ट किए गए थे और मेकर्स ने ये डिसाइड करने में कि Rubina को राधिका का किरदार दिया जाए या पैरेलल लीड विशाखा का, ये सोचने में ही पाँच महीने का टाइम ले लिया, क्योंकि वो पाँच महीने बिना कुछ कंफर्मेशन मिले घर से दूर अनजाने शहर में थी और उनकी पूरी पढ़ाई दाव पर लग चुकी थी। इसी वजह से Rubina को उस दौरान डिप्रेशन के बैड फेज से गुजरना पड़ा, पर फिर उन्होंने अपनी graduation and post graduation correspondence के थ्रू ही सही बट कंप्लीट कर ली। ज़्यादातर लोगों को अपना शो या करियर में अच्छा काम करने का मोटिव पैसा या फिर फेम पाना ही होता है, जिसके लिए वो इतना हार्डवर्क कर ही लेते हैं। लेकिन Rubina की सोच इस बात में दूसरों से बिल्कुल अलग है। Rubina कहती है कि उनके हर दिन मोटिवेटेड रहने का रीज़न उस शो से जुड़े दूसरे वो सभी लोग हैं जो अपने घर चलाने के लिए रोज़ दिन रात मेहनत करते हैं। Rubina मानती है कि यदि उनकी मेहनत से वो ऑडियंसेस का दिल जीत पाई तो उस शो से उन 200 लोगों का भी भला होगा जिनकी सोर्स ऑफ इनकम he show की टीआरपी पर टिकी रहती है। और वो अपने आप को ग्रेटफुल मानती है कि इनडायरेक्ट वे में ही सही पर वो अपने एक्टिंग के जरिए दूसरों का भी भला कर पाती है। Rubina की ये सोच मुझे दूसरे सेलिब्रिटीज से बिल्कुल अलग लगी।
ऐसी सोच रखने वाला शायद ही कोई सेलिब्रिटी आपने भी कहीं देखा होगा। Rubina अपने स्कूल डेज में एरोनॉटिक्स और एस्ट्रोनॉमी से काफ़ी फैसिनेटेड थी और हमेशा इनके बारे में पढ़ने के लिए टाइम निकाल लेती थी और कल्पना चावला से इतना इंस्पायर्ड थी कि उन्हें वो अपना हीरो मानती थी। वो कहती है कि एक्टिंग फील्ड में आ जाने की वजह से वो सब तो पीछे छूट गया, लेकिन वो अपने उस सपने को जीने के लिए कल्पना चावला की बायोपिक में काम करना चाहती है। Rubina अविनाश सचदेव के साथ रिलेशनशिप में थी, लेकिन 2013 में दोनों का ब्रेकअप हो गया। दोनों की मुलाकात छोटी बहू के सेट्स पर हुई थी और उस शो में अविनाश Rubina के अपोजिट लीड एक्टर थे। जब दोनों ने एक दूसरे को पहली बार सेट्स पर देखा था तब दोनों ने ही एक दूसरे को एरोगेंट समझकर बात नहीं की थी, लेकिन शो की आउटडोर शूटिंग के दौरान दोनों की फैमिली एंड फ्रेंड से रिलेटेड जब आपस में अच्छे से बात हुई तो दोनों अच्छे दोस्त बन गए और कुछ ही टाइम में वो फ्रेंडशिप रिलेशनशिप में बदल गई। माना जाता है कि दोनों एक दूसरे से शादी भी करने वाले थे, जिसके लिए अविनाश के ग्रैंडफादर ने उन्हें अलाउ भी कर दिया था। अविनाश ने अपना ब्रेकअप का रीजन दोनों का एक दूसरे को स्पेस ना दे पाना और लाइफ की हर छोटी बड़ी चीज को लेकर इनसिक्योर रहना बताया। वहीं Rubina ने कहा कि उनके ब्रेकअप ने उन्हें एक स्ट्रॉन्ग वुमेन में चेंज कर दिया है। पहले उन्हें इस बात का रियलाइजेशन नहीं था और वो अपनी किस्मत में क्यों हुआ जैसे कई सवाल पूछती रहती थी, लेकिन जल्दी ही उन्हें इस बात का रियलाइज हो गया कि उन्हें मूव ऑन कर लेना चाहिए और तभी से वो एक बेहतर इंसान बनने में डिटरमिन्ड हो गई। Rubina कहती है कि वो कॉन्स्टेंटली इवॉल्व होने में विश्वास रखती है, बिना ग्रजेस रखे अपना लेसन सीखते हुए जो भी लाइफ हमें देती है उसे एम्ब्रेस करते हुए हमें लाइफ में आगे ग्रो करते रहना चाहिए, ऐसा Rubina कहती है। 2015 में Rubina की मुलाकात उनके हस्बैंड Abhinav Shukla से हुई। दोनों ही अपनी एक म्यूचुअल फ्रेंड के घर पर गणपति पूजन के लिए गए थे। तभी पहली बार अभिनव ने Rubina को देखा। जनरली लड़कियों को सिर्फ वेस्टर्न कपड़ों में ही देखने को मिलता है और Rubina उस पूजन में साड़ी पहनकर गई थी। Rubina को पहली बार में ही देसी अवतार में देखकर अभिनव उनकी ब्यूटी पर फिदा हो गए और उनकी फ्रेंडशिप और रिलेशनशिप जल्दी ही शादी तक पहुंच गई। Rubina और अभिनव अपनी शादी का सीक्रेट बताते हैं कि दोनों के ही कुछ कॉमन इंटरेस्ट होने की वजह से आपस में उनकी अंडरस्टैंडिंग स्टार्टिंग से ही अच्छी रही और दोनों ने लाइफ टाइम कमिटमेंट का फैसला कर लिया। पर जब आप उनकी चॉइस प्रेफरेंसेस के वीडियोस देखेंगे तो आप ये समझ जाएंगे कि छोटी से छोटी चीज़ों में भी दोनों की चॉइसेस अपोजिट रहती है, बट फिर भी दोनों ही एक दूसरे की चॉइस को दिल से एक्सेप्ट करते हैं। ये वो ही छोटी छोटी बातें हैं जो कपल्स में जनरली डिफरेंसेस पैदा कर देती है, लेकिन I would say ये Rubina और अभिनव की लव एंड अंडरस्टैंडिंग ही है जिस वजह से दोनों ही एक दूसरे की चॉइसेस को फुली एक्सेप्ट करते रहे हैं। Rubina को आप रिलेशनशिप एडवाइजर भी मान सकते हैं। वो किसी भी रिलेशनशिप में कभी एक्सपेक्टेशंस नहीं रखती। वो बताती है कि उन्हें अपने पेरेंट्स से काफ़ी रिलेशनशिप क्वालिटीज़ इनहेरिट हुई है, जिनमें से एक क्वालिटी अपने हस्बैंड को अपने हाथों से बना खाना खिलाना है। चाहे Rubina अपनी शूटिंग पर 12 से 15 घंटे देती हो, बट फिर भी अभिनव को सुबह शाम खाना उन्हीं के हाथों का बना मिलता है।
Rubina की ये क्वालिटी अभिनव को भी बहुत पसंद है। इसके अलावा वो हर चीज़ को लेकर एक्सेप्टेंस रखती है और वो बिल्कुल भी डिमांडिंग नहीं है। Rubina बताती है कि वैसे टीवी शोज़ में चाहे उन्होंने कितनी भी बार बहू के किरदारों के लिए सिंदूर लगाया हो, लेकिन अभिनव से शादी के बाद उन्हें इसकी अहमियत समझ आई और वो मानती है कि सिंदूर लगाने की कुछ अलग ही कीमत होती है जो हम पहले समझ नहीं पाते। ईयर 2016 में ईस्टर्न आई द्वारा 50 सेक्सिएस्ट एशियन वुमेन लिस्ट में Rubina 11th position पर थी। साथ ही वो रेगुलरली रुम्बा और बैली डांसिंग करती रही है और वो ही उनकी फिट बॉडी का राज है। Rubina को अपनी फिटनेस की वजह से 2017 में मोस्ट फिट एक्ट्रेस का अवार्ड भी दिया गया था। इसके अलावा 2016 में टीवी शो शक्ति में उन्हें अपने रोल के लिए एकेडमी अवार्ड भी मिल चुका है। साथ ही वो अपनी एक्टिंग की वजह से दादा साहेब फाल्के अवार्ड भी पा चुकी हैं। Rubina टीवी इंडस्ट्री में इतना फेमस चेहरा है, ऐसे में जब उनसे फिल्म एक्टर बनने के बारे में पूछा गया तो उनका कहना था कि एक्टर कहीं का भी हो, एक्टर ही रहता है और वो ज़रूर फिल्म्स या वेब शोज़ में जाना चाहेंगी, लेकिन उनका फिल्म्स के डिस्कशंस के लिए हुई कई मीटिंग्स का एक्सपीरियंस काफ़ी बुरा रहा। उन्होंने बताया कि वहाँ अक्सर टीवी एक्टर से अजीबोगरीब बातें कही जाती है, जैसे कि ओ आपने ये शो किया, ओ आप कितने छोटे टाउन से हो। Rubina को अपनी डिग्निटी पर उठे ये सवाल बिल्कुल पसंद नहीं आते। वो कहती है वो सिर्फ वहीं काम करेंगी जहां उन्हें रिस्पेक्ट मिले और बतौर एक्टर उन्हें पसंद किया जाए। Rubina चैरिटी करने में काफ़ी विश्वास रखती है और चैरिटी के लिए शोज करने में भी। 2014 में ऐसी ही एक charity foundation Shankara eye foundation के लिए Rubina ने अपनी परफॉर्मेंस दी थी, जहां उनकी वजह से काफ़ी लोग उस फाउंडेशन के सपोर्ट में आए थे। Rubina अपने इन-लॉज को अपने पेरेंट्स जैसा ही मानती है और हमेशा ही उन्हें अभिनव को जन्म देने के लिए thank you बोलते देखा गया है। और अपनी मदर इन लॉ जो कि एक कैंसर सर्वाइवर है, उन्हें वो क्वीन मानती है और क्वीन ही बुलाती है। अपनी रिलेशनशिप्स को इतने प्यार से निभाने वाली Rubina इसी वजह से अपने ऑफ शूटिंग डेज में कभी भी मीडिया के सामने फ्लैश होते नहीं देखी जाती। वो अपनी फैमिली को टाइम देने में विश्वास रखती है। Rubina जब शक्ति शो की शूटिंग पर बिजी थी तब उन्हें कुछ टाइम से ब्रीदिंग में प्रॉब्लम होने लगी थी और वो काम के चलते इसे इग्नोर करती चली गई। तभी अचानक एक दिन पाँच छः घंटे लगातार गोडाउन में शूटिंग करते टाइम एलपीजी पॉइजनिंग और स्मोक से उनकी कंडीशन ज़्यादा खराब हो गई और उनको उस दिन उनके रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन का पता चला। तभी से Rubina ये तकलीफ किसी और को ना हो ये सोचकर ब्रीदिंग टेक्निक्स के वीडियो शेयर करती रहती है। Rubina क्लॉस्ट्रोफोबिक भी है और एक्वाफोबिक भी, लेकिन अपने हस्बैंड के कांस्टेंट सपोर्ट एंड मोटिवेशन से उन्होंने वाटर फोबिया ओवरकम कर लिया। Rubina ने अपने फैंस से भी ये बात शेयर करते हुए कहा कि उन्हें स्कूबा डाइविंग में पैनिक अटैक्स आ रहे थे, फिर भी उन्होंने खुद को बार बार गियर अप किया और फाइनली वो उस फियर को ओवरकम करने में कामयाब रही। Rubina को वेल ड्रेस्ड अप रहना बहुत अच्छा लगता है। उनका फंडा है कि life is too short to wear boring clothes और उन्हें न्यू हेयर स्टाइल्स ट्राई करने का भी बहुत क्रेज है। लास्टली Rubina Bigg Boss में बतौर कंटेस्टेंट अपने हस्बैंड के साथ आ रही है, बट स्टार्टिंग में उन्हें अकेले इस शो के लिए अप्रोच किया गया था।
Rubina को नहीं लगा था कि वो अकेले शो में सर्वाइव भी कर पाएंगी, लेकिन अब एज अ कपल शो में आना भी वो एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी मान रही है, क्योंकि पब्लिक फिगर होने की वजह से यंग जनरेशन उन्हें देखकर काफ़ी कुछ अपनी लाइफ में उतारने की कोशिश कर सकते हैं। ऐसे में उन्हें अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अच्छे से निभानी पड़ेगी, ऐसा Rubina का मानना है। तो ये थी Rubina Dilaik की लाइफ से जुड़े कुछ अनजाने फैक्ट्स। आई होप ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। Thank you so much for watching this video. Stay connected, be happy.